हेलो एवरिवन मैं मिथुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे कम्प्यूटर की ये फर्स्ट क्लास है आसा करता हूँ आप लोगों को पसंद आए पसंद नहीं आए तो नीचे कमेंट करके अपना फीड़ बैक जरूर दर्ज करा है कि कहां पे सुधार की गुंजाईस है और अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू जरूर लिख दे ताकि इसका पार्ट टू जैसे ही पचास कमेंट होंगे मैं इसकी पार्ट टू रिलिज कर दूंगा विडियो बना कर मैंने रेडी रख रखा है तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू लिखिएगा जरूर ताकि पार्ट टू इसका रिलिज किय जा सके तो चड़िए very first question के साथ इसकी start करते हैं इस series को start करते हैं which button in MS Excel is clicked to calculate the sum of a series of numbers दखिए बात किसकी की जा रही है MS Excel की पहली बात question से दखिए कुछ information आप निकाल सकते हो दूसरी बात क्या की जा रही है कि sum of series को अगर add किया जाए तो कौन सा function को use करोगे auto sum को fill को merge को या insert को सबसे पहले यहां से एक image आप देख लो देख रहे हो आप image यहां से आपको क्या दिख रहा है answer आपको कोने में दिखाई पड़ रहा होगा चलिए clear होगी सारी बाते यानि कि right answer क्या हो जाएगा auto sum का आप use करोगे MS Excel से मैंने picture से आपको सारी बात दिखा द या फिर रखवार वाले का हिसाब रखना हो या कोई भी तरह का जहां पे जोड घटाव गुना भाग की जरूरत हो addition, subtraction, multiplication या फिर division का का काम करना हो आप आओगे MS Excel के सरन में तो right answer क्या आओगा आपका option number A के साथ आपको जाना था कोई भी doubt आपका नहीं होना चाहिए finance related ज ध्यान से पढ़िएगा G1 में कभी आप इस question को नहीं भूल पाओगे, सबसे पहले BCC का मतलब किसे है, BCC का मतलब होता है email से, किसे होता है email से, आपके mobile में देखिए Gmail का जो है आपको एक app दिख रहा होगा, Gmail को जैसे ही आप open करोगे न, actually वो computer में जब आप open करोगे तो ऐस सबसकर लो, मेरा email ID है yourmithunising at the email.com, आपका भी कुछ होगा, तो वहाँ पे आप जो है किसी को desire वेक्ति को जिसे आप भीजना चाते हो, 2 में आप उसका address फिल कर देते हो, अब CC आपको option दिख रहा है, CC का मतलब होता है, जब आपको, सबसकर लो कि आप एक corporate job कर रहे हो, आप चलो, school का exam लेते हैं, आप न, KBS में job कर रहे हो, और principal सर ने कहा कि आप computer teacher हो, आपको जो है, सहर के जो गिने चुने गनमानी लोग हैं, VIP लोग हैं, उनको email करके invitation देना है, 15 अगस्त को लिए, तो आप क्या, तो बोलेगा कि मुझे CC में add कर लेना, यानि कि principal सर देखना चाते CC में जिसका भी नाम आप दोगे, उनका पता कौन कर लेंगे, आपके principal, लेकिन ये बात जो है न, उन 20 लोगों को भी पता चल जाएगी, जिनको आपने add किया है, उनको पता चल जाएगा कि principal साहब भी इस पे dog watch रखे हुए हैं, dog watch का क्या मतलब होता है, नीचे comment करके होता है, blind carbon copy, option B, right answer है, लेकिन इसका मतलब क्या हुआ, अगर principal साहब का आपने BCC में add किया होता है email ID, जो है, जो सामने वाले जिन लोगों को आपने VIP लोगों को invite किया है, उनको पता नहीं चलता, ये फाइदा है BCC का, right answer क्या हो जाएगा, option number B के साथ आपको जाना था, खड़ोरपती style में नहीं बोल पाया हूँ मैं, sorry for that, www, यानि के 3W का full form क्या होता है, नीचे comment करके बताइए, दूसरा question आपके सामने ये रहा, आपको बताना है, दो input और दो output device के नाम, input और output device के नाम, तीसरा question आपके लिए ये रहा, HTTP, HTTP और HTTPS में कौन सबसे अच्छा है, दोनों में से कौन secure माना जाता है, जिससे आपको use करना चाहिए, website अगर HTTP से start हो रहा है, उसे visit करना चाहिए, या HTTPS से start हो रहा है, उसे visit करना चाहिए, नीचे comment करके आप answer दीजिए, आपका नाम अगली वीडियो में, screen shot के साथ में मिल गया, worldwide wave यानि की www का full form हो यहां पर, इसे किसने खो जा था, सबसे पहले इस महान इनसान की image देख लो, जिसके कारण मैं आप से बात कर पा रहा हूं, आप से आपके सामने वीडियो रख पा रहा हूं, आप वीडियो देख पा रहे हो, इंटरनेट नहीं होता, तो य worldwide wave जो है ना, इसका right answer क्या हो जाएगा, इसका right answer हो जाएगा, team Berners-Lee, फोटो तो आपने देखी ली थी, option C, आपका right answer हो जाएगा, चलिए, बढ़ते हैं अगले question की ओर, what is the full form of internet, बहुत ही आसान question, लेकिन बहुत ही complicated, क्यों क्यों option इतने complicated है, कि आप बिलकुल गलत answer की ओर बढ़ होगे ही, देखिए, internet का पूरा नाम क्या है, ये बताना है आपको, internet का पूरा नाम है, अगर आप option A के साथ जा रहे थे, तो absolute correct थे आप, I mean incorrect थे, गलत थे आप, ये तो होगा नहीं, internet network भी नहीं होगा, ये भी गलत होगी आपका, option D के साथ, यानि के international network के साथ जाते तीनों option आपका क्या था, incorrect, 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 तो correct कौन था भया जी, option number C, interconnected network इसका right answer है, pen paper pen note down कर लीजे, या अपने दिमाग में से, जो है, feed कर लीजे, चलिए आगे बढ़ते हैं, question number 5 की और, आपको बताना है, कि जो हर computer होता है, each computer on a network is recognized by a unique, देखिए, कोई computer unique है, इसे आप कैसे जान बात हो रही है, uniqueness की, तो देखिए, यहां से आपना, सबसे पहले में एक example देता हूँ, suppose कर लो कि यह आपका laptop है, यह मेरा laptop है, और यह एक बगल वाले cafe का laptop है, तीनों laptop है, तीनों एक ही company के द्वारा ली गई है, sorry, तीनों एक ही company के द्वारा लिया गया है, तीनों का model भी same ह अब देखिए, अब आप बोलोगे doubt वाली बात, तीनों एक ही company का है, एक ही model के computer है, लेकिन differentiate कैसे करोगे, कि यह मेरा computer, यह आपका computer, यह मेरा, यह cafe वाले का, तो देखिए, simple सा तरीका है, IP address से आप पता कर पाओगे, जब आप खरिते हो, तो IP address के माध्यम से, जो है, computer को differentiate क किया जाता है, suppose कर लो, कि किसी ने ना, किसी को धमकी दे दी, और उसने आपका नाम लिख दिया, मैं नहीं, चलो किसी को धमकी दे दी, और आपका नाम इस्तिमाल कर लिया, रवी, प्रिया, नेहा, किसी का नाम, मैं नेहा पे ले लिया, तो पुलीस जाकर क्या, रवी, प्र ट्रेस करती है कि यह आई-पी अड्रेस किस के नाम पर रजिस्टर है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका आई-पी अड्रेस ऑप्षन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक साथ आपको जाना था चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोश्चन की और वाइल टैपिंग in ms word ms word में आप टाइप कर रहे हो देखिए आगे बढ़ते हैं और लिखते लिखते कोई red line जो है indicate हो जाए कैसे red line इंडिकेट होता सबसे पहले के example देख लीजिए photo देख लीजिए आप दिख गई आपको photo ना अब देखिए इसका right answer क्या होगा जब भी red line आपको दिखे जब भी red line दिखे तो spelling और grammatical mistake नहीं होता है grammatical mistake भी नहीं होता है दोनों option आपका incorrect हो गया right answer क्या हो गया option number a spelling mistake हो गयी जैसे कि आपने pen का spelling p e n लिख दिया तो wrong हो जाएगा वहाँ पे वो red line ऐसे ऐसे हो जाएगा अभी मैंने photo भी आपको दिखाई थी तो right answer क्या हो जाए जाएगा red line चली आगे बढ़ते हैं अगले question की हो which of the following is not related to web search देखिए web search का क्या मतलब होता है आप Google पे जाते हो suppose कर लो अभी सारे लोग KBS के website पे जा रहे हैं KBS के website को आप Google के माध्यम से सर्च करते हो तो यह क्या है search engine है तो web search के माध्यम में Google तो पास हो गया Bing भी पास ह गया यहू बहुत पहले जमाने की बात थी यहू पे लोग बहुत search करते थे और यहू number one company हुआ करते थी as of now right now यहू की अब जो है बहुत कम reach रह गई है लोग यहू को नहीं Google को जो है Google में ज्यादा function आ गये ज्यादा services update ज्यादा आ गया है जिसके कारण Google को लोग इस्तिमा पोस्ट करते हो अपने रिलेटिव को फोटो दिखाते हो आपने कोई नई गाड़ी ले ली तो फोर्विलर खरिद लिया तो पड़ोसियों को जलाते हो साथ-साथ में फोट डालकर रिस्तिदारों को भी जलाते हो तो यह काम Facebook करता है लेकिन search engine का काम तीनों करेगा यहां प क्लास के student का result त्यार करना है आपको तो सबसे देखिए question को पड़े ध्यान से पढ़िएगा देखिए यहां पर पूछा गया है सबसे अच्छा best suited कौन सा होगा आपको मैं बता दू अगर आप MS PowerPoint में भी बनाओगे न तो आप बिल्कुल जो है मार्षिट त्यार कर सकते हो य पर फिर से आप जो है फोटो देख लो यहां से फोटो दिख रही है आपको तो MS Excel जो है सबसे अच्छा प्रिपेर करता है क्या मार्षिट डी के साथ आपको आगे बढ़ना था हम लोग आगे बढ़ेंगे question number 9 की और shortcut key जो होती है ना universal help के लिए देखिए बात की जा रही है universal help के लिए तो कौन सा key अगर आप दबा देते हो function की ऐसे मैं बता दू 12 function की total होती है F1 से लेकर के F12 तक तो function की जो हो रही है ना तो कौन सा function की अगर आप दबाओगे तो universal help आपको मिलेगी F1, F5, F9 या F12 तो देखिए F1 अगर आप दबा देते हो तो आपको universal help मिलेगी य F1 दबाने के बाद ऐसा interface आपके सामने और पेन हो जाएगा फिलाल तो no question हो गए आखरी question क्यों हम लोग बढ़ते हैं Amazon फोटो दिख रही है Amazon के लोगों की फिलिप काट की फोटो भी आपको दिख रही होगी और अलिबाबा के लोगों की भी आपको फोटो दिख रही होगी अब देखिए ये बताना है कि ये कौन companies हैं कैसी companies हैं किस तरह के ये जो है example set कर रहे हैं क्या ये social networking website है banking website है e-commerce website है या product review website है तो देखिए सबसे पहली बात product review का आपको तो मतलब पता ही है सब्सकर लो कि कोई product है कोई tv freeze या फिर mobile हो गया तो लोग review देते हैं कि ये mobile जल्दी गर्म हो जाता है या फिर ये earphone खराप है तो ये हो गया review website अब देखिए social networking facebook इवेन आप YouTube का भी इस्तिमाल कर रहे हो ये एक social networking website है banking website यसे HDFC हो गया ICICI हो गया या Axis Bank हो गया SBI Bank हो गया तो ये banking website है right answer आपका होगा e-commerce website देखिए Flipkart Amazon और Alibaba Alibaba चाना की company है ये त motorcycle भी आजकल आई मिन बाइक भी जो है आजकल आप जो है यूज कर सकते हो बैड के गद्दे कुछ भी आप खरी सकते हो इन website के मध्यम से इनका यूज करके आप कुछ भी खरी सकते हो चाय होरलिक्स वाटेवर कोई भी grocery हो इभिन आजकल तो वेजी टेवल भी आपको यहां और medicine भी देखने को मिलता है तो यह सारे website का example क्या है option number C आगे बढ़ेंगे उससे पले आप लोगों से request है एक बार जैहिंद comment box में जरूर लिख दे हैं अगर आपने वीडियो को यहां तक देखा है तो जैहिंद लिखकर आप जो है एक बार होसल आप जाई जरूर करें मेर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आखरी में हैं very first question आपके सामने यह रहा the output quality of a printer देखिए जब आप print करके page को निकालते हो न तो output quality उसे कहाँ जाता है तो कोई भी printer के output quality को हम जब evaluate करते हैं यानि कि उसे देखते हैं कि इसकी quality कैसी है तो आप किस term में उसे measure कर पाते हो तो देखिए ऐसे question का जबाब एक ही होता है आप factual questions को याद रखना पड़ता है तो यह है factual question और इसका correct answer होगा वो होगा dot per square inch याद रख लिजए बहुत काम की चीज़ है क्योंकि बार बार जो है exam में यह पूछे जाते है factual question तो C इसका right answer होगा pen paper पे note down कर लिजए आगे यहां से आपको दिख रही होगी तो right answer क्या होगा यह भी जान लेते हैं तो यह right answer आपका क्या हो जाएगा यहां से देख लो आप optical character recognition यानि की right answer क्या हो जाएगा option number C के साथ आपको जाना था यह तो हुए दो question अब यहां से कुछ photo देख लिजिए जिन्होंने पिछले वीडियो में सारे answer correct करे थे उनकी photo आप यहां से pop-up होकर देख सकते हो इन सारे लोगों को टोकरी भरके बदाई G1 में यह खूब आगे बढ़ें और KBS के PRT, TGT, PGT जिस भी subject का यह exam दे रहे हैं भगवान उनको सफल बनाए आप लोगों को भी सफल बनाए आप लोग भी प्रयास किजिए कि question का जो भी question पूछता हूँ उसका answer आप लोग नीचे comment section में जरूर किजिएगा चलिए आज का question of the day यह रहा देखिए question of the day लिखने से पहले आप अपना नाम यहाँ पे जरूर लिखते हैं क्योंकि आज कल नाम पताने चल पा रहा है YouTube के कुछ new policies के बज़े से add the rate user कुछ आ जाता है तो आप अपना नाम सबसे पहले comment box में लिखिए उसके बाद लिखिए question of the day और पहला question मैं आपके सामने यह पूछ रहा हूँ आपको बस यही बताना है ना अगर किसी को mark sheet तयार करनी है तो वो MS office में किस जो है किस window पर जाएगा चहांसे वो आसानी से mark sheet तयार कर पाएगा सबसे best possible way क्या होगा निचे comment करके बताएगा दूसरा question आपके लिए यह रहा आपको यह बताना है कि email शुरू करने वाले सबसे पहली company कौन सी थी जिन्नोंने email की service की सुभिधा दी थी तीसरा question email के founder कौन आप लोगों को नीचे comment section में करना है चलिए time waste नहीं करेंगे और बढ़ेंगे question number 13 की और इससे पहले बता दू अगर आपको इसकी part 3rd भी चाहिए actually part 2nd है part 1 भी आ चुका है अगर आप part 3rd भी चाहते हो computer की class के लिए तो नीचे comment करके नीचे आपको क्या करना है नीचे comment करना है part 3rd अगर 50 comment आ गए तो नई वीडियो release कर दी जाएगी तो देखते है fiber optic cable जो है यह किसके लिए use किया जाता है तो सबसे पले picture ही देख लो आप तो देखिए यह जो fiber optical cable आपको यहां से दिख गया होगा अब देखिए आप घरों में जो यूज करते हो ना जियो का आपने लगाया होगा air tail का लगाया होगा wi-fi wi-fi क्या करता है यह signal से चीजों को catch करता है signal से आपको जो है data provide कराता है जहां से आप जो है यूज कर पाते ह इंटरनेट लेकिन यह जो fiber optical cable है यह यूज होता है आप देखना तार के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पे लेके इसे जाया जाता है आपको मैंने भी दिखाया है यहां से एक बार और देख लो fiber optical cable इसका काम क्या होता है यह बहुत high speed चलता है और देखना कई कई बार क्या होता है ना कि समुदर के रास्ते से भी इसे बिखाया जाता है इंडिया में यह काम टाठा करती है याद रखिये का question अगर पूछ दिया जाए fiber optical cable कौन तियार कराता है तो टाठा कराता है और इसका फिलाल करें टांसर होगा कैफे मैं भी आप इसे देख पाओगे fiber optical cable आपको कैफे जहाँ बहुत स्पीट चलती है नेट वो fiber optical cable लिए होते है तो right answer क्या होगा देखिए computer का electron से क्या लेना देना option कट गया आपका electric signal से क् तक तैबट यह होगा नहीं फिलाल right answer क्या हो जाएगा डेटा के high speed से transfer करने की बात की जा रही है जैसा मैंने आप लोगों को समझाया भी right answer आपका होगा option number D चलिए बढ़ते हैं आगे question number 14 की और 14 number question बहुत ही important है देखिए क्या पूछा क्या है सबसे पहले मैं आपको पता यूज करोगे MS powerpoint का क्या यूज करोगे तो एक एक करके मैं समझा देता हूँ MS word का आप किसमें यूज करोगे MS word में आप लिखने का काम करते हो कोई भी अगर author book लिखता है न तो वो MS word में ही लिखता है यानि कि book writing क्या हो जाएगा one का one चलिए एक तो मैंने सही कर दिया फिर accounting यानि कि दोको financial वाली बात हो गई न तो two का क्या हो जाएगा right transfer three अब देखिए बचा एक ही आराम से आप चूज कर सकते हो लेकिन हम लोग फिर भी जो है day by day जाएंगे देखिए powerpoint presentation देखिए powerpoint presentation का आपके सामने example ये रहा ये देखो मैंने slide से त्यार किया है इसमें म mobile से मैं record कर रहा हूँ अगर मैं इसे PC या अपने laptop से use करता तो कुछ अलग धंग से ही मैं और इसे जो है utilization कर सकता था PPT में लेकिन ये slide है फिलाल मैं आपको बता दूँ जो powerpoint presentation हो जाएगा वो हो जाएगा two यानि कि one का क्या हो जाएगा one two का क्या हो जाएगा three और three का क्या ह जाएगा two कोई भी option नहीं है लेकिन आप लोग जो है जान लीजे थोड़ा सा ये option देने में मुझसे गलती होगी sorry for that बात करेंगे next question की किस की को आप हिट करोगे तो एक नया dialogue box open होगा जहां से आप चीजों को सर्च कर पाओगे PDF फाइल में सबसे पहले आपने result देखा कि भी अगर आप PDF डाउनलोड करते हो तो वहाँ पे आप सर्च करोगे देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक option अगर आप यहाँ पे दा सर्च करते हो ना तो पूरे PDF में जो भी दा लिखा हुआ है वो आपको दिख साएगा तो फिलाल में इसका answer आपको बता कि और next question आपके सामने यह रहा देखिए a disruptive प्रोग्राम की बात की जा रही है जो कि spread होता है यानि कि फैलता है एक से दूसरे के साथ प्रोग्राम से प्रोग्राम में यह बढ़ेगा spread होगा डिस्क से डिस्क में यह बढ़ेगा तो देखिए इसे क्या कहा जाता है याद आप जो है songs वगेरा जो है वो भी आप डाउनलोड कराते थे तो देखना आप लोगों के साथ यह जरूर हुआ होगा जब भी आपने जो अपना memory card है जिसे उस समय जब उस जमाने में चीप कहा जाता था तो उस समय आप जब भी चीप को डालते थे computer में तो computer वाला बोलता पले में इसको scan कर लेता हूँ उसमें कोई virus तो नहीं है अब पता चला answer क्या है virus यह क्या है बी option c आपका right होगा virus हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं वाइरस वो three date वाला नहीं यह real life वाला नहीं यह जो है computer वाला virus की बात हो रही है the numeric data enter in देखिए आपको पूछा गय तो number इस्तरफ आएगा या इस्तरफ आएगा अगर मैं लिख दूँ कोई भी later वो later इस्तरफ आएगा या इस्तरफ आएगा यहां से आप photo देख लो सारा idea आपको लग चुका होगा यानि कि इसका right answer क्या होगा 17 का right answer हो जाएगा option number c यानि कि जब भी आप numeric data लिखोगे वो past में गाने के .mp3 लिखा होगा जब भी आप कोई movie बगार देखते हो तो .mp4 लिखा होगा तो और भी बहुत सारे extension होते हैं सिर्फ यही मत आप assume कर ले ना फिलाल पूछा गया है MS Office के files का क्या extension है तो देखिए सबसे पहली बात ना अभी भी आप use करते हो और धडलन से use करते PDF है ना बहुत PDF PDF आप केलते हो तो PDF के साथ कभी भी आपने सुनाए क्या PDF X होता है नहीं होता है ना तो यह वाला option को आप कर दो reject इसे क्या कर दो reject कर दो और अगर यह 2007 से पहले की बात होती तो मैं answer लगाता C लेकिन बात हो रही है current scenario की 2022 की तो यह option तो आपका भी incorrect होगा क्य क्योंकि यह पहले की validity थी अब इसका नाम बदल का रख दिया गया है XLCX यानि कि सब में last में XX एड कर दिया गया है doc में भी आप जो है X एड कर दो और इसी तरह से PPT X में भी आप S जो है एड कर दो तो देखिए कौन सांसर आपको correct दिख रहा होगा ठीक इसका पडोसी जी जो है use करोगे MSXL को मैंने क्या बताए था financial activity किसी data को record करने के लिए और उसके बारे में और detailing के बारे में नमरी जो है वो use करने के लिए आप यहाँ पे काम करते हो दखिए अगर student का result निकालना हो तो definitely आप इसका use करोगे चलिए यह तो correct है आपका किसी का नाम जो भी इंडियन classical singer है उनका नाम और सामने उनके घराने का नाम बिल्कुल यह भी एक data है तो यह भी हम कहां use करते है MSXL में चलो B भी आपका यहाँ पे correct हो गया playing music video गड़बढ हो गई यहाँ पे यह गड़बढ है यह नहीं होगा यानि कि A ही B इसका right answer होगा A और B option A के साथ जाना था आपको अब मैं दखिए थोड़ी और बातें बता देता हूँ अगर आपको गाना सुनने का मन है MS office में तो आपको जो है कहां पे विजिट करना होगा आपको विजिट करना होगा PowerPoint presentation वहाँ से आप जो है सिंगाने बगएरा वीडियो बगएरा भी एटेच कर सकते हो PowerPoint presentation के मध्यम से आगे बढ़ते हैं आखरी question की ओर Which of the following font effect is not available in MS PowerPoint slide डालोग बॉक्स में देखिए सबसे पले यहां से आप एक image देख लो बहुत ही धुंदला नजर आपको आ रहा होगा sorry for that इसके लिए माफी चाहता हूं देखिए आपको layout भी यहां से दिखेगा दिख नहीं रहा है बट आप जो है हां में हां मेला देना रिजेट भी दिखेगा आप जब computer खोलोगे ना तो आपको दिख जाएगा यह यह तीनों आपको दिख जाएगा लेकिन यह जो an option है अरेंज आपको नहीं दिखेगा आप जब भी खोलोगे powerprint presentation वह आपको वहां पे नहीं नजर आएगा यह गायब हो जाएगा यह क्या हो वैनिस हो जाएगा तो फिलाल मैंने जो questions पूछे थे उस answer जरूर करने एक बार वीडियो में नहीं किया भी तक तो मैंने 20 questions आप लोगों को पढ़ा दिये थे जो कि यह आखरी question था अब हम लोग question number 21 से start करेंगे जिन लोगोंने 1 से लेकर 20 तक का वीडियो नहीं देखा है औ वाला question रहा how many maximum slides can be added to a powerpoint presentation PPT में कितने slide को add किया जा सकता है सबसे पहले जिनको slide के बारे में कोई idea नहीं है कि slide क्या होता है और कितने number slide add करेंगे हमें क्या पता तो देखिए slide इसे ही बोलते हैं यह क्या है slide है अभी मैंने 2-3 slide को up-down किया है यह क्या है slide बोला जाता है powerpoint presentation म तो देखिए अगर आप सोच रहे हो कि 50 maximum जो है जैसे देखो यह मैंने 1-2 करके दिखा है न इस तरह से 50 slide add किया जा सकते हैं नहीं 500 नहीं 25 नहीं यानि कि कोई fix number इसका है ही नहीं जितनी चाहो आप उतनी slide बना सकते हो उसमें जैसे मैंने कुछ लिक रखा है यहाँ पे आप कर सकते हो powerpoint presentation में यहाँ पे बाद किसकी की जा रही है fix number की तो कोई fix number है नहीं option C आपका right answer हो जाएगा और जब मैं आखरी बार सबसे maximum number जो slide की है वो मैंने 980 980 slide बनाई थी उसके बाद ज़रूत पड़ी नहीं मुझे तो मैंने छोड़ दिया था यानि कि मुझे मेरे हिसा पहली बार आए है चैनल पर तो चैनल को subscribe कर लिजिए और दूसरों तक अपने दोस्तों और रिष्तिदारों तक जो KBS की त्यारी कर रहे है ना friends तक इसे जरूर पहुचाएं उन तक जो है चैनल को जरूर बोलें कि वो subscribe कर ले देखिए question क्या पूछा गया है hyperlink के बारे में यहां से कुछ image देख लो आप songspkpagalworld.com यह से websites थे downloading.com यहां से आप जो है इस download वाले पे क्लिक करते थे और song download होना start हो जाता था clear है बाते आज के time में आप movie बगएर भी download करते हो या फिर मैं अपने लिए images बगएर डाउनलोड करता हूँ google से तो वहां पे भी download का option आता है तो वो क्या है hyperlink है that is hyperlink जैसे ही आप click करोगे आपके सामने जो है download का option आ जाता है तो उसको hyperlink बोलते है question में पूछा गया कि shortcut क्य है इसका यह तो बताओ तो देखिए shortcut के लिए आपको क्या करना होगा यहां से right answer आपको दिख रहा होगा यह इसका right answer है याद कर लिए कुछ shortcut के लिए अलग से अगर आपको वीडियो चाहिए होगी तो shortcut के बारे में भी हम लोग बात करेंगे आगे बढ़ें उससे पहले आ आपके लिए बनाई जा सके चलिए आगे बढ़ते है question number next की ओर which of the following is not included in insert category in ms powerpoint powerpoint में कौन सा insert category में नहीं आता है question ध्यान से पढ़ना है आपको not included की बात की गई है यहां पे तो देखिए सबसे पले मैं छोटा सा example लेता हूँ आपके घर में suppose कर लो आपके दादा जी जो वो क्या हो गए परिवार के मुख्या हो गए है ना सारे important decision वही लेते हैं तो वो हो गए परिवार के मुख्या तो उसी तरह से आपके घर में आपके मा पिता जी आप बच गए आपके भाईबन बच गए वो क्या है परिवार के क्या है सदस्य है सब group की तरह है वो मुख्या कौन है आपके घर के दादा जी है मुखिया तो उसी तरह से shape, table, symbol ये क्या है ये परिवार का सदस्य है इसका मुखिया कोई और है लेकिन animation खुद ही एक क्या है मुखिया है यानि कि ये क्या है एक group है इस तरह से आप इसे समसकते हो ये भाईया पहुत powerful है ये क्या है छोटा-छोटा tool है किसी के अंदर यानि कि right answer आपका क्या हो जाएगा not included पूछा गया है insert category में कौन नहीं आता है तो insert में आपको shape में मिलेगा, table भी मिलेगा, symbol भी मिलेगा लेकिन animation क्या है खुद से एक category है खुद से क्या है category है डी के साथ आपको जाना था फिलाल अम लोग पढ़ेंगे अगले कोश वर्ड दखिए जब आप लिखते हो ना photo यहां से देख लीजे सारी problem यह आपकी दूर हो जाएगी फोटो देख रहे हो ना आप जब लिखना स्टार्ट करते हो तो देखो आप किस तरफ से लिखना सुरू करते हो आप अपने notebook का भी example ले सकते हो और computer में आप जो है text करते हो तो भी देखिए मैंने लिखना शुरू किया, कहां से शुरू हुआ यहां से शुरू होकर यहां खतम हुआ, फिर यहां से शुरू हुआ यह इसी तरह से यह so on चलता रहता है सही बात है, यानि कि right answer आपको खुद पता चल चुका है क्या होगा इसका right answer? इसका right answer हो जाएगा left, आप left से लिखकर कहां तक जाते हो right की ओर, लेकिन अगर किनी को उर्दू लिखना होगा, तो वो क्या करेंगे? right से left की ओर जाएगे, तो खेर अभी उन सारे पचड़ों में पढ़ते नहीं है, पूछा गया है ms word में, लिखते किधर से हैं, तो left इसका right answer होगा, आगे बढ़ेंगे question number 25 की ओर, what does L stand for XLM, देखिए XML में L का क्या मतलब होता है, यहां से एक फोटो देख लिजे आप लोग फटा फट, और यह जो HTTP का full form हो, या HTML का full form हो, XML का full form हो, जरूर याद कर लिजे, इनका क्या use है, वो होगा, language, यानि कि L stand for क्या है, language, भी आपका right answer होगा, चलिए आगे बढ़ेंगे, आपसे पूछा गया है, जो second generation का computer है, उसे क्या कहा जाता था, यहां से आप देखिए, पूरे list देख लो, और इसे जो है, बिल्कुल रट जाएए, रटना national education policy के विरूद है, लेकिन रटना आपको पड़ेगा, कोई और उपाई है नहीं, रट लीजिए, और हो सकता है, तो picture के माध्यम से याद कर लो, आप अपने निमोनिक्स बगएरा बना कर आप देख सकते हो, तो फिलाल देखिए, first generation में vacuum tubes आया था, जो कि 1940 से लेकर 1956 तक था, याद कर लिजिए, साइद इयर भी computer में पूछा जा सकता है, second generation जो आया था, transistor आया था, जो कि 1956 से 1963 तक था, third generation जो था, integrated circuits का था, 1964 से 1971 तक, और fourth generation जो था, वो microprocessor है, जो कि 1972 से लेकर 2010 तक था, fifth generation की बात की जाए, artificial intelligence है, जो कि 2010 से अभी तक ये चल रहा है, आप AI के माध्यम से सारे चीज़ों को देखते हो, तो फिलाल इसका right answer क्या हो जाएगा, यहाँ से देख लिजे, second generation से के बारे में पूछा गया था, तो आपको दिखा दू, second generation क्या है, 1956 से 63 तक, transistors, यानि की option क्या होगा, D के साथ आपको जाना था, फिलाल हम लोग जाएंगे, question number 27 की ओर, what are the total number of function की on our keyboard, keyboard में total function की कितने होते हैं, photo देखिए आप, सबसे फ़ले प्रेम से photo देख लो आप लोग, photo में अगर आप count करो functions की इसको, F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, ये 12 तक जाएगा, कहां तक दिख रहा हैंको, keyword भी दिख रहा होगा, 12 तक, यानि कि 4 आपका correct है, absolute correct है, इसी के साथ आपको जाना था, फिलाल बढ़ते हैं, question number 28 की ओर, बहुत important question, सबसे पहले देखिए, which of the given combinations of a file type and its extension is incorrect, कौन सा incorrect है, आपको से पूछा गया है, तो सबसे पहले देख लो आप, extension किसे करते हैं, अब किनी को extension ही नहीं पता, तो उन्हें क्या पता चलेगा, कि किसके बारे में बात की जा रही है, जैसे, आप अभी kbs.nic.in पर जाते हो, तो जो सबसे last में आता है, उसे बोला जाता है, extension, ऐसे समझे लो, आपको वो तो domain बोला जाता है, खेर, एक और example लेते हैं, जैसे आप, आप जो फोटो खीचते हो, क्लिक करते हो, कैमरा के माध्यम से, उसे जब सेब करते हो, तो last में क्या आता है, jpg, अगर आप कोई png image करते हो, मेरे तरह use, तो आप download करते हो, .png, तो यह सब क्या है, image के परकार है, image के type of है, उसी तरह से, इसे बोला जाता है, extension, last वाले code को, .jpg को क्या बोला जाता है, extension, तो अब पुछा गया है, कौन सा incorrect है, ध्यान दीजेगा, incorrect है, ms word में doc, ठीक है, 2007 की बात की जाती न, तो यह absolute correct होता, लेकिन मामला यहीं फस गया, यह गड़बढ़ हो गया, यानि कि यहीं आपका incorrect है, अब बोलो कि ऐसा क्यों, मैं आपको समझा देता हूं, साइद इससे related question और भी आ जाए, देखिए, सबसे पहले, dot dox, यह बन गया है, ms word का नया extension 2007 के बाद, इसी तरह से, अगर ms excel की बात की जाए, तो x l, जो है, s इसको बना दिया गया है, यहाँ पे last में s x जो है, add कर दिया गया है, इसी तरह से powerpoint presentation में, ppt x हो गया है, पले ppt ही था, last में सारे में x x add हुआ है, याद रखिए गया इस बात को, तो right answer क्या हो जाएगा, आपका option number a, a के साथ आपको जाना था, wait a minute, यह रहा a, आगे बढ़ते हैं, अगले question की ओर, question पुछा क्या है कि, सबसे smallest, यानि कि सबसे छोटा, और सबसे बड़ा font size, ms powerpoint में कौन सा available है, powerpoint की बात की जा रही है, आपके कान खड़े हो जाने चाहिए, pk movie की तरह, ms powerpoint में न, देखो थोड़ी से गड़बड हो जाती है, यहाँ पे आपको font थोड़ा बड़ा मिलता है, 8 से लेकर 96 तक आप इसे use कर सकते हो, देखिए मैंने question को 32 में रखा है, और इसके जो options हैं, वो 28 में रखा है font को, तो इसी तरह से अगर मैं इसे powerpoint में बनाता, तो 96 तक मैं इसे बढ़ा कर ले जा सकता था, अब maximum जो है 96, और minimum जो है वो 8 है, लेकिन लेकिन, twist ये है कि MS Word और Excel में पूछा जाता, तो ये बदल जाता answer और ये answer होता option number A, इसकी बात नहीं हो रही है ये, ये MS Word और MS Excel की बात हो रही है, MS Word और Excel की बात हो रही है, याद रखिएगा इस बात को, यानि कि A आपका correct answer होता, लेकिन फिलाल पूछा गया MS PowerPoint, तो क्या होगा option number D, चलिए आगे बढ़ेंगे, question number 30 की ओर, वाइफाई stand 4, वाइफाई का full form क्या है, ये पूछा गया है question में, देखिए, जाते जाते आकरे में आ चुका हूँ मैं, अगर आप वीडियो यहां तक देख लिए हो, तो question of the day जो मैंने पूछा था, उसके जो winners हैं, उनके नाम के announcement यहां से की जा रही है, देख लिजे इनके नाम, और अगर आप अपना नाम यहां पर देखना चाहते हो, in future, जो कि आप देखो गई ही, तो नीचे जो question मैं पूछने वाला, उसका answer आप लोगों को करना है, सबसे पहले, बिल्कुल simple सा question, HTTP का full form क्या है, यह पहला question रहा, दूसरा question, आपको यह बताना है, कि Google, जो आप Google Drive वगरा यूज़ करते हो, Google Drive में, maximum storage, जो free के storage है, वो कितनी तक आपको दी जाती है, दूसरा question यह था, दोनों थोड़े से tough question है, Google भी करोगे, तो आपको answer मिल ही जाएगा, यूज़ कर सकते हो, answer जरूर दीजिए यहां से, पूछा गया है, Wi-Fi का क्या full form है, तो देखिए, इसका right answer option है, यानि कि wireless field भी नहीं होगा, wireless facility भी नहीं होगा, wireless fidelity इसका right answer होगा, option C के साथ आपको जाना था, wireless field भी नहीं होगा, right answer क्या हो जाएगा, option number C के साथ आपको जाना था, ये तो C का answer correct हो गया, अगर आपको इसकी part 4 भी चाहिए, तो नीचे part 4 जरूर लिखे, और की class को हम लोग स्टार्ट करेंगे, उससे पहले कुछ serious जो candidate है न, उनके photos आप यहां से देख सकते हो, ये भी हमारी और आपकी तरह hard mask के बने हुए हैं, इसलिए इनकी photo यहां नहीं आ रही है, hard mask के तो बने हैं, साथ में इनके पास दिमाग भी है, और उसका बहुत बखुभी इस्तिमाल कर रहे हैं, hardware कर रहे हैं, चीजों को सीख रहे हैं, इसलिए question का answer भी कर रहे हैं, इसलिए इनके नाम यहां पे दिखाई दिया रहे हैं, अगर आपको भी अपना नाम यहां पे देखना है, तो नीचे comment section में, आपके computer screen पे, mobile या laptop जिस screen पे भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके सामने यह तीन question रहे, इनका जबाब आपको नीचे comment section में करना है, तीनो question है, rule बस इतना है, यहां से आपको question तो दिखे रहे होंगे न, आपको बस यह करना है न, आपको लिखना है, सबसे पहले अपना नाम लिख देना है, उसके बाद आपको question of the day लिखना है, qod लिख लेना है, 1, 2, 3, और नीचे क्या करना है, जो भी answer है, आपके वो लिख देना है, बात होगे clear, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, और बात करते हैं, question number 31 से, serious student जो playlist से जाकर, वीडियो देख सकते हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, वो 1 से 30 तक के सारे questions, जो है, playlist से जाकर देख सकते हैं, description box में भी आपको link मिल जाएगा, या फिर channel के playlist से जाकर, आप उसे check out कर सकते हो, तो चलिए, सुरुआत करते हैं, MS Word is an example of, आपको बताना है, MS Word किस तरह का example है, क्या ये एक operating system है, processing device है, application software है, या input device है, अगर मैं direct answer कर दूँ इसका, तो बहुत आसानी हो जाएगी न, इसका right answer क्या हो जाएगा, ये application software है, लेकिन ये कैसे, और जो सारे options हैं, उनको भी समझना बहुत ही ज़रूरी है, operating system किसे कहा जाता है, आपने जो है Linux का नाम सुना होगा, पहली बात, दूसरी बात आप window पे, mobile बगरा या laptop बगरा चलाते हो, तो आप window का यूज़ इस्तिमाल करते हो, तो window भी ये क्या है आपका operating system है, आप अपना mobile पे ये वीडियो देख रहे हैं, अपने mobile पे, तो ये किस पे देख रहे हैं, Android पे 90% लोग Android पे देख रहे होंगे, जिनके पास iPhone है, ये पूछा सकता है एक्जाम में आपसे, कि CPU कैसा example है, input का, output का, तो याद रखिएगा CPU ना input है, ना output है, ये processing का काम करता है, चलिए ये भी option आपका मिट गया, अब आते हैं input device की, तो देखिए input device क्या होता है, keyword आपका input device है, mouse आपका input device है, जहां से आप instruction डालते हो, और अंदर में काम होता है प्रोसेस होकर, तो ये क्या कालाएंगे, input device, तो right answer आपका क्या होगा, option number C, यानि कि MS Word जो है, application software है, जिसे आपके mobile में phone पे, Google पे, music player है, ये क्या है, एक application software है, या फिर, YouTube भी क्या है, एक application software है, C, आपका right answer होगा, फिलाल हम लोग बढ़ेंगे अगले question की और, workbook, यहां से आप एक photo देख लो, सबसे पहले, workbook का जो है, example और चीज़ें देखेंगे, workbook कहते किसे हैं, आपके सामने ये जो line दिख रहे हैं न, यहां पे line में जो भी चीज़ें लिखी गई है, electricity will हो, water will हो, यह water will, electricity will, जिन rows and column में लिखे गए हैं, यह workbook कहलाते हैं, clear होगी बात हैं, picture हटा रहा हूं में, अब देखिए, जो मैंने अभी आपको picture दिखाई, उससे आप 400% तक जूम कर सकते हैं, यह question exam में पूछा जा सकता है, याद रखिएगा, अब देख लेते हैं question को, workbook जो होता है, वो किस से related है, आपने जो अभी आप screen पे photo देखे थी, एक बार और देख लीजिए, यह आपको मिलेगा MS Excel में, MS Excel का इस्तिमाल किस में होता है, data को store करने के लिए, कोई भी record रखने के लिए, financial activity के लिए, अगर आप school में पढ़ा रहे हो, तो Mark Suite भी आप MS Excel से ही तयार करोगे, यह आपका right answer हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, MS Word में देखिए, बुक वगएरा, अगर किसी writer को लिखना है, या आपको अपनी poem वगएरा लिखनी है, तो लिखने पढ़ने का काम, आपको MS Word में मिलेगा, और PowerPoint में क्या काम करोगे आप, PowerPoint में देखिए, PowerPoint में जो है यह मैंने slide बनाई हुई है, यससे slide बोला जाता है, यह कहां बन रहा है, यह बन रहा है PowerPoint में, आगे देख लिजिए, एक और option भी है, Adobe Reader, यह क्या है, Adobe Reader पे, यह मैंने slide बनाई है, उसे मैंने किस में खोला है, Adobe Reader में, application में, मैं उसी का इस्तिमाल करके, आपके सामने यह वीडियोज बनाता हूँ, चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको बस एक एक जामपल बताना है, A और N, DAS is a central service, computer network that enables connect client to access the server's storage capacity, चलिए मैं question को बिल्कुल आसान भसा में समझा देता हूँ, पूचा गया है कि client, client का मतलब है audience, दर्सक, जो सारे चीजों को consume कर रहे हैं, देख रहे हैं, अब देखिए, यहां से एक फोटो देख लेए न, side question आपको समझ में आ गया होगा, यह फोटो देख लीजिए, यहां से दिख रहे हैं आपको, यह क्या है, एक file service है, जहां से सारे लोगों को यह चीज़ें जा रही है, अब बोलोगे, इंसान नहीं होगे, जो इस वीडियो को देख रहे होगे, बहुत सारे लोग देख रहे होंगे, समझ रहे हो मेरी बात को, यानि कि मैंने किसी एक जगा पे data अपलोड करी, कहां पे करी, YouTube पे, और YouTube से बहुत सारे लोग इसे देख रहे हैं, क्लाइंट्स बहुत सारे हैं, समझ में आगई बात हैं, यानि कि ये क्या हो गया, मैंने कहां पे अपलोड करी ये, फाइल सर्विस में, और फोटो एक बार फिर से देख लिजिए, LAN के माध्यम से, लैनि कि Local Area Network के माध्यम से, इसे आप चीज़ों को consume करते हो, देखते हो, क्लियर होगी बाते, तो आगे बढ़ेंगे, नेक्ट, आपर सन इस कॉल्ड कम्प्यूटर लेटरेट, इफ ही और सी इज़ ज़स्ट एबल टू, क्या पूछा गया है कॉशन में, कम्प्यूटर लेटरेट किसे कहोगे, जो सिर्फ जो है, अपलिकेशन को ठीक ठाक जो है, रन करा ले, उसे काम कर ले, या फिर anti-virus software डेवलब कर ले, या फिर program लिख ले, या फिर दूसरे के computer को hack कर ले, सबसे पहली बात, computer को hack करने वाले को hacker पोलते हैं इस तरह की photo आप यहां से देख सकते हो यह बहुत ही गलत बात है morally भी और legally भी अगर आप ऐसा करते हो तो आपको jail भी हो सकती है याद रखिएगा तो D option तो आपका होगा नहीं program लिखना यह तो बहुत OP level की बात हो गई यादि की बहुत बड़ी बात हो गई उसी तरह से antivirus software भी create करना बड़ी बात हो गई मुझे computer चलाना आता है लेकिन मैं program नहीं लिख सकता हूँ नहीं antivirus software डेवलप कर सकता हूँ तो यह option कट गया option एक बिलकु लीजी सा है जहां से आप जो है which of the following is not an application software application software इन में से कौन नहीं है ध्यान से सुनिएगा कौन नहीं है यह पूछा गया है not ना सारा मामला भी गाड़ देता है तीन options हैं एक option incorrect है किसकी बात हो रही है application software की मैंने थोड़े दिर पले आपको बताया कि window क्या है application software है clear हो गई बाते अब देखिए उसी तरह से MS Word भी जो है sorry यह मैंने wait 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 यह मैंने क्या बताया था आपको MS Word क्या है software है antivirus भी क्या है software है adopt photoshop भी क्या है यह क्या है software है लेकिन window 7 मैंने भी आपको सहथ पहला या दूसरा question में बताया था window क्या है operating system है क्या है operating system है OS है यह यह क्या है operating system इस पे काम करते है जैसे android हो गया iOS हो गया यह क्या है operating system है B is the right answer होगा इसका B के साथ आपको जाना था फिलाल हम लोग आगे बढ़ेंगे आगे देख लिजिए next question आपके सामने यह रहा आपसे पूछा गया है कि function keys जो F2 है न इसका इस्तिमाल आप किस लिए करते हो सबसे पाला option ही अगर आप देखोगे तो आपको option में क्या देख रहा है आप brightness बढ़ाने के लिए करोगे ऐसा देख लिजिए brightness बढ़ाने के लिए क्या आप F2 दबाओगे तो brightness बढ़ जाएगी दूसरा option देख लिजिए आप किसी फाइल को save करोगे तो आप F2 दबाओगे या फिर rename करोगे उसके लिए या फिर आपको अगर extra seat चाहिए MSXL में उसके लिए तो देख लेते हैं one by one सारे चीज़ों को देखिए इसका जो correct answer होगा पले वो मैं आपको बता दूँ अगर आपको F2 प्रेस करोगे तो rename हो जाएगा वो फाइल क्या हो जाएगा rename हो जाएगा वो यहां से एक photo देख लिए आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी अगर आप F1 प्रेस करते हो तो आपको जो help चाहिए होगी वो मिलेगी यह universal यह जो है universal की भी कहलाता है universal function की भी कहलाता है F2 क्या होता है जहां से आप file को rename कर सकते हो F3 याद कर लीजे इसे not कर लीजे exam में question यहां से आ सकता है आपका F3 जहां से आप F3 प्रेस करोगे तो आपके search feature जहां से आप चीजों को search कर पाओगे कौन कहां पर क्या है F4 करोगे तो वो जो window है activity window close हो जाएगी बंद हो जाएगी F5 सारे लोगों ने दबाया होगा आप computer को refresh करते हो ताकि computer slow काम ना करे refresh refresh का button जो है F5 में होता है F6 की एगर बात की जाए तो address बार आप ब्राउजर में search करने के लिए F6 का use करते हो F7 जहां से आप spelling grammar की check कर पाते हो spelling mistake है क्या F7 से आपको पता चलेगा F8 की अगर बात की जाए तो boot menu startup यह आपका open हो जाएगा F9 की अगर बात की जाए तो आप इसे refresh कर सकते हो send and receive करने के लिए कि यह हुआ है receive या send हुआ या उसके लिए F10 जो है activate हो जाएगा आपका menu bar और F11 में आप जो है enter कर जाओगे exit कर जाओगे full screen में mode में जो है come screen छोटा होता है minimize maximize यह कर सकते हो F12 में हो जाएगा कि आप जो dialogue box है यह आपका F12 से open हो जाएगा तो clear होगी बाते आगे बढ़ेंगे next question की ओर hard disk in a computer is hard disk किसे कहा जाता है computer का option तो इतने भारी दे रखे हैं कि आपका दिमाग घल जाए blast भी हो सकता है देखिए अगर मैं बोल दूँ यह CD ROM यह जो बताया गया है ना capacity CD ROM इसे क्या कहा जाए अगर मैं बोल दूँ इसे DVD आपको सारी बाते समझ में आ जाएगी comment करके DVD का full form बता देना आप लोग इसे मैं बोल दूँ यह CD है अब आपको बातें बिल्कुल आसानी से समझ में आ रही होगी temporary यानि कि अगर मैं बोल दूँ यह आपका pen drive है है ना और अगर मैं बोल दूँ magnetic store यानि कि यह आपका क्या है permanent वाली बात हो रही है यही आपका hard disk है computer में बोलते हो कि कितना यह क्या है ROM का है यानि कि कितना storage इसमें जो है भरा जा सकता है computer में hard disk उसे बोलते हैं और mobile map बोलते हो इसमें कितनी जो है memory भरी जा सकती है तो right answer आपका क्या होगा option number B चलिए आगे बढ़ते हैं question number next की ओर that is a way to quickly access a favorite website बाइस देखिए यहां से एक photo देख लो आप bookmark यहां से आप समझ जाओगे जब भी आप किताब पढ़ते हो suppose कर लो कि आपको page number 49 आपने पढ़कर खतम करी और अगली बार आप पढ़ोगे उसे तो आप page 949 पे क्या करोगे एक bookmark छोड़ दोगे जैसा कि picture में आप यहां से देख रही हो इसी तरह से अगर आप किसी यानि कि option B आपका क्या होगा correct हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं which of the following is not on a computer hardware computer hardware कौन नहीं है mouse की बात करें तो बिलकुल आप यहां पे not पूछ कर सारा मसला खराप हो गया mouse को आप छूँ सकते हो printer को छूँ सकते हो monitor को छूँ सकते हो लेकिन MS Excel को छूँ सकते हो क्या उस पे work कर सकते हो याद रखिएगा कोई भी software हो युसे आप छूँ नहीं सकते हो hardware को आप छूँ सकते हो तो देखिए hardware नहीं पूछा गया था तो software क्या हो चाएगा MS Excel यानि कि यह क्या है hardware नहीं है यही आपका correct answer होगा तो right answer होगा वो होगा web और web का full form भी आप देख लो web form audio file इससे भी question पूछा जाता है बहुत बार पूछा जा चुका है तो ये थे फोटी questions आगे भी अगर इसकी आपको पार्ट चाहिए तो नीचे comment करके part 5 ज़रूर लिखिएगा ताकि part 5 आपके सामने रखा जाए और जाते जाते फिर से दोराद announcement में कर देता हूँ यहां से आपको कुछ फोटो दिखाई दे रहोंगे इन सारे लोगों को टोकरी भरके बढ़ाई ऐसे ये जिवन में आगे बढ़ते हैं और KBS में इन्हें जो है teacher की job जरूर मिल जाए आपके सामने यहां पर question आ रहा होगा आराम से देख लिजी इस question को इसका जवाब आपको नीचे comment section में देना है तीन questions आपके सामने flash हो रहेंगे इन तीनो questions का answer आप लोगों को नीचे comment section में देना है जो भी right answer है और आपके नाम को जो है जो winners होंगे उनके नाम के announcement अगले वीडियो में की जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं आपके class को पहला question आपके सामने यह रहा आप program that automates the translation of assembly language into machine language उसे क्या कहा जाता है आपको बताना है assembly language को machine language में बड़ी भारी समस्या होके यह आप तो आप हो सकता है कि नहीं को assembly और machine language के बारे में पता ही नहीं हो तो देखिए assembly language और machine language किसे एक आते है assembly language उसे बोलते हैं जोसे आप टाइप करते हो ना https या फिर www यह होगी आपका assembly language और machine language का मतलब हो गया 0 1 0 1 यहाँ से एक फोटो देख लो सारे डाउट हवा में उड़ जाएंगे और आपको answer भी पता चल जाएगा यानि कि assembly language कुछ भी 1 2 3 4 5 alphabetically कुछ भी लिख दो उन सारे जीज़ों को computer क्या करता है assembler actually assembler जो है उसे machine language में convert कर देता है फोटो से आपको सारी बाते समझ में आही गई होगी यानि कि right answer क्या हो जाएगा option number B के साथ आपको जाना था अब हम लोग जाएंगे question number 42 की ओर the process of a starting and operating system when the user turns on computer is known as आपको बताना है जब computer start होता है तो operating system को थोड़ा वक्त लगता है open होने में इसका क्या reason है तो देखिए actually एक फोटो यहां से देख लो आप इस तरह से समझ पाऊगे जब आप open करते हो तो धीरे धीरे आपका जो system है यानि कि आपका जो phone है mobile है वहाँ पे कौन-कौन सी app को जो है update किया गया है इन सारे चीजों को वह समझता है उसके बाद आपके सामने open होता है restart करने का भी मतलब यही होता है जब phone आपका hang कर रहा होता है तो phone actually क्या है ना आपके system को समझ नहीं पा रहा है इसलिए आप जो है reboot करते हो से और अभी आपने मैंने एक word का use किया reboot या फिर restart करते हो यानि कि आप क्या करते हो booting करते हो याद रखिए का कभी भी loading या फिर turn on पे आप मत जाना या starting पे मत जाना booting इसका right answer है exam में बहुत बार पूछा गया और बहुत सारे लड़के के मन में यह confusion रही है या लड़कियों के मन में भी confusion रही है आगे बढ़ते हैं control, shift और alt जो है यह कौन सी कीज है modifier है, function की है या alpha numeric है या adjustment है तो सबसे पहले देख लीजिए आपको अगर लग रहा है कि यह function की है तो function की के बारे मैं आपको बता दू F1 से लेकर, F12 तक यह जितने भी कीज होते हैं F1 से लेकर, F12 तक यह सारे कीज को कलाया जाता है function कीज आपको मैंने पहले भी बताया था यह modifier कीज किसे कहते हैं जब आप control प्लस या फिर shift प्लस या alt प्लस आप कोई भी की प्रेस करते हो जैसे control प्लस आप जो है इन्हे modifier जो है कीज कहा जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की ओर next question आपके सामने यह रहा which of the following is not a version of MS office MS office का कौन सा version नहीं है तो देखे 3.0 भी आ चुका है XP भी आ चुका है 2007 भी आ चुका है और 9 नहीं आया है यही हमारा answer था 2009 अगर currently की बात की जाए तो अभी हम लोग जो यूज कर रहे है Microsoft Office है 2021 October का latest version आया हुआ है उसे हम लोग यूज कर रहे हैं यहां से आप list भी देख सकते हो चाहो तो screenshot लेकर इसे आप आगे के लिए रख सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं which type of chart can Excel produce यानि की Excel जो है किस तरह के chart को produce कर सकता है तो देखिए जहाँ जहाँ आपको only वाला दिख रहा है ना option ये सारे लोगों ने रहता फैलाया है ये answer तो होंगे नहीं यानि की सबसे पले एक list देख लो यहां से आपको देखिए column chart दिख रहा होगा पाई चार्ट दिख रहा होगा बार चार्ट दिख रहा होगा and so on बहुत सारे आपको जो है चार्ट दिखाई दे रहे होंगे यानि की देखो line chart पाई चार्ट only लिख दिया है तो ये तो कटा यहां से देख लिजए सिर्फ line graph होगा ये भी कटा बार चार्ट और line graph ही नहीं है बहुत सारे option है यानि की क्या होगा C आपका correct answer हो जाएगा हम लोग बढ़ेगे next question की ओर in Microsoft world control plus Z is a command for यानि की आपको बताना है control plus Z दबा देने से क्या होता है ये आपको बताना है देखिए control plus Z आप जैसे ही दबाते हो ये हो जाएगा undo यानि की किसी चीज़ को आपने लिखा और आपने delete कर दिया गलती से तो आप undo करके उसे वापस ला सकते हो और एक और बटन होता है याद रखिए question में ये भी पुछा जा सकता है control plus Y दबा दने से क्या हो जाएगा redo क्या हो जाएगा redo याद रखिए कि ये दोनों option बहुत important है ये shortcut की दोनों ही important है D के साथ आपको जाना था आगे बढ़ते है Dash is the largest font size available in a font size tool on formatting toolbar in MS office MS PowerPoint जो होता है न इसमें आपको बताना है कि इसकी text सबसे ज़्यादा कितनी maximize की जा सकती है देखिए ये question मैंने पहले भी बताया जिन लोगोंने details में सारे classes को देखा है उनको फायदा होगा और उनको answer भी पता होगा 96 होगा इसका लेकिन ये PowerPoint के जगा पे अगर यहाँ पे Excel पूछ दिया जाता Excel या फिर आपसे word पूछ दिया जाता तो यहाँ पे आपका answer 72 होता ये पहले भी मैंने पढ़ाया है याद रखिएगा PowerPoint में 96 तक आप जा सकते हो presentation बगरा बिनाने के लिए यानि कि right answer क्या होगा option D आगे बढ़ते हैं next question के लिए आपको arrange करना है इन units को सबसे पल एक photo देख लो और screenshot इसकी आप ले लो आगे in future बहुत काम आने वाला है pen paper पे not कर लिजिए table के पास चिपकावे लिजिए इसे इसका reason क्या है कि ये जो है बार-बार exam में पूछे जाते है सबसे बढ़ा क्या होता है TV होता है तो option C है क्या है सही दिख रहा है C के साथ आपको जाना था आगे बढ़ते हैं next question की ओर आपसे पूछा गया है URL क्या होता है यहांसे एक photo देख लो यहांसे आप domain क्या होता है protocol क्या होता है वो सारे चीजों को आप समझ पाओगे याद रखिएगा की option C आपका sorry option B क्या होगा correct answer हो जाएगा B के साथ आपको जाना था हम रोग जाएंगे last question question number 50 की ओर the default extension of Microsoft World 2007 Microsoft World 2007 का था आपको बस यह बताना है कि इसका extension यानि की last में जैसे कि आप song बगरा देखते होगे तो .mp3 लिखा होता है अगर आप movie बगरा देख रहे हो तो .mk भी लिखा होता है तो इस तरह में यह इसे extension बोला जाता है जैसे www.com आप देखते हो तो यह extension होता है तो पूछा गया कि इसका extension क्या है तो 2007 में तो doc था इसी तरह से excel की बात की जाएते हो .xlx था ppt में .ppt था 2007 की बात हो रही है लेकिन 7 के बात से क्या हुआ न सब में s जुट गए सब में x जुट गए तो यहाँ पे पूछा गया है 2007 का क्या था 2007 में तो जो था हुआ ही था यानि कि .doc ही इसका right answer हो जाएगा तो आपने आज की class देखी की class के बारे में आज हम लोग बात करेंगे सबसे पहले winners के नाम की announcement में कर देता हूँ जिन लोगों ने question of the day का सही-साही answer कर रहा है इन सारे लोगों को टोकरी भरके बदाई ये exam में KBS के exam में qualify करके teacher बने हैं और देश को आगे ले कर जाए अगर आप भी अपने नाम यहाँ पर देखना चाहते हो तो नीचे comment section में यहाँ से आपको तीन questions दिखाई दे रहे होंगे इन तीन questions का answer आप लोगों को नीचे comment section में बताना है जो लोग भी सही answer देंगे उनका नाम अगले वीडियो में आएगा तो चलिए शुरू करते हैं very first question के साथ hide option is present in आपको बताना है hide option जो है MS Excel 2019 2019 के ribbon बार में कहां भी present होता है आपको बस यह बताना है क्या वो insert वाले option में दिखेगा view वाले option में दिखेगा file या फिर data वाले option में दिखेगा तो दिखिए अगर आप insert वाले option में दिखेगा तो यहां भी आपको नहीं मिलेगा data और file वाले option में भी आपको नहीं दिखेगा I repeat कि आप लोग के पास अगर laptop है या फिर आप इसे access कर सकते हो किसी के यहां से जाकर तो MS Excel 2019 एक बार open कर लेना और जैसे ही आप उस पे view क्लिक करोगे न तो आपके सामने जो है hide का option दिख जाएगा मैं कोसिस करता हूँ picture तो blur ही आएगी computer वाले screen से screenshot लगाना थोड़ा सा मुस्किल होता है फिर भी आप यहां से एक बार देख सकते हो यह जो है blur आपको दिख रहा होगा right answer क्या हो जाएगा option number two view is the right answer चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की ओर VGA आपको बताना है VGA का full form क्या है अब आप लोगे VGA तो मैंने कहीं सुना नहीं है कभी देखा नहीं है तो देखिए अगर आपके पास laptop या computer है तो आपने actually desktop होगा तो आप इसे आसानी से समझ जाओगे कि यह क्या है आपने जरूर इसे देखा होगा और जब आप CPU को I mean monitor के साथ जैसे ही connect करते हो ना तो आपको इन तारों की जरूरत पड़ती है यहां से photo देख लो आपको समझ में आजाएगी मैं किस तारों की बात कर रहा हूँ किस तरह के wire की बात कर रहा हूँ तो देखिए इसे फुल फॉर्म में क्या कहा जाता है अब ये question आगे रहा फुल फॉर्म में इसे कहा जाता है वीडियो graphics array वीडियो graphics array option number कौन सा दिख रहा है आपको वीडियो graphics array देखिए यहां पर option number ये रहा option number 3 यानि कि 3 के साथ आपको जाना था photo में भी आपने देख लिया चलिए आगे बढ़ते हैं mozilla is a web browsing यानि कि mozilla firefox आप लोगों ने देखा ही होगा आपने उस पर browse भी किया होगा जैसे कि internet explorer है उसी तरह से जैसे कि google का chrome है उसी तरह से mozilla जो है एक web browser है साथ में इस तरह से आपने ओपरा भी देखा होगा ओपरा में नी तो इस तरह से इसका right answer क्या हो जाएगा ये actually ये पूछा गया है ये develop किस साल हुआ था आपको ये बताना है कि इसकी जो development करके इसे जो है market में उतारा गया था वो कब उतारा गया था 2002 में, 3 में, 1 में या 2000 में तो देखिए इसका जो correct answer है वो है 2002 2002 में जो है mozilla Firefox की शुरुआत की गई थी चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए डिजिटल डेटा को कैरी करने के लिए modem का इस्तिमाल किया जाता है यहां से एक फोटो देख लो आपको सारी बातें समझ में आ जाईगी यानि कि modem ही वो digital है जो कि digital data को analog line पर ले जाने के काम में आता है modem इस दा right answer यानि कि option third इसका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगली question की ओर action of using the mouse to move an item on computer screen to a new location is called आप से पूछा गया है कि अगर आप किसी suppose कर लो कि यह text लिखा है मैंने इस पूरे text को उठा कर मैं यहां लाना चाहता हूँ तो मैं किस option का use करूँगा क्या मैं cut paste कर दूँगा आपका doubt इसी में होगा तो देखो जब आप किसी को copy paste करोगे तो फिर जैसे copy करके paste करोगे यह same जगा पर यह उतर जाएगा और अगर आप cut paste भी करोगे तो यह same जगा पर रह जाएगा लेकिन अगर आप इसे drag and drop करोगा यानि कि इसे पूरे select करके इसे हटाओगे यहां से और यहां लाकर छोड़ोगे तब वो हो जाएगा। मैं कोसिस करूँगा कि image Google से अगर मुझे मिल जाती है, drag and drop की तो मैं आपको लगा कर दिखा दूँगा। otherwise आप computer में इसे practice करके देख लेना, image बगरा जैसे दखिए, यह logo को अगर मुझे हटाना हो, यहां से यहां ले कर जाना है, तो मैं क्या करूँगा, drag करूँगा, इसे click करके इस तरफ खीच कर लाऊंगा, और यहां पर logo लगा दूँगा, चाहो तो इस logo को जो यह watermark है, यहां भी लगा सकती हो आप, तो right answer क्या हो जाएका फिला, फिला right answer थर्ड हो जाएगा, थर्ड के साथ आपको जाना था, चलिए आगे बढ़ते हैं, question number 6, which of the following option contains extension of MS Office file, यानि कि MS Office file का कौन सा extension है, मैंने बार बार कहा है आपको, extension जैसे आप photo कीचते हो, तो .gpg में वो save होता है, तो इन चार options में से आपको बताना है कि MS Office में, MS Office में कौन-कौन आता है, MS Office में Word, PowerPoint, PPT, ये सब के नाम आपने सुन रखे होंगे, तो यहाँ से देख लिजिए, सबसे पहले, जो MS Word में आता है, DOCX आता है, ये क्या आएगा MS Word में, अगर मैं बात करूँ, Excel की, तो XLX, S जो है लगने सुरू हुए है, तो यहाँ पे जो option है, आपका कौन सा correct है, तो देखिए option 2 correct है, कभी भी आपने अभी भी PDF वगेरा save कर रखा होगा, तो कभी भी PDF में X आता है, क्या नहीं आता है, तो ये option क्या है, incorrect है, यानि कि option A के साथ आपको नहीं जाना था, option 2 के साथ आपको चलिए हम लोग बढ़ेंगे अगले question की और, the numeric data enter in a worksheet, MS Excel की बात की जा रही है, ये जो भी numeric data, यानि की 1, 2, 3, आप कुछ भी 1, 2, 3, कोई भी number अगर आप यहाँ पे enter करते हो, तो वो किस side में आता है, sales की बात हो रही है, जो MS Excel खोलोगे, वो छोटे-छोटे box होते हैं उस समझ जाओगे, आसानी से, ये जो है, आपको right side में देखेगा, कहाँ देखेगा, right side में, यानि कि third इसका क्या होगा, correct answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे question क्या पूछा गया, which of the following task is possible in slideshow of MS PowerPoint, MS PowerPoint में कौन सा काम करना easy है, यानि कौन सा काम किया जा सकता है आप किसी website को browse कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, अगर आप hyperlink activate कर देते हो, तो browse को access कर सकते हो, YouTube वीडियो चला सकते हो, बिल्कुल चला सकते हो, आप किसी बच्चे का result तयार कर सकते हो, slide में, बिल्कुल कर सकते हो, देखे, मैंने slide में यह है, देखो, मैंने data लिग रखा है, चाहूंगा, मैं किसी की मार्शीट की फोटो भी यहां लगा सकता हूं, या मार्शीट तयार भी कर सकता हूं, तो right answer क्या है, तीनों सही है, यानि कि A, B, C, कौन से option में दिख रहा है, option number 4 में, यानि कि 4 आपका क्या होगा, absolute correct answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, all data in the computer system is represented as, यानि कि computer data में जो system में number represent होते हैं, वो किस में represent होते हैं, तो देखे, इसका answer होगा, 0 और 1 में, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, कि computer सिर्फ 0 और 1 को ही समझता, बागी किसी चीज़ों को वो समझता, नहीं, अचलि वो इसे convert कर लेता है, 0 और 1 में, यानि कि 1 इसका क्या होगा, absolute answer हो जाएगा, चलिए आखरी question क्यों बढ़ेंगे, MS Excel 2009 में, A को और 1 को क्या नाम दिया गया है, column, देखिए, actually ये जो आप A, B, C, ऐसे लिखा होगा होता है न, 1, 2, 3, ये पूछा जा रहा है आपसे, कि ये column में होता है या रोज में होता है, देखिए, दो option तो ऐसे incorrect है, इस पे आपको discuss करने की ज़रोत नहीं है, column होगा, या rules होगा, तो यहाँ से फोटो देख लो, सारी चीज़ें आपके समझे में आ जाएगी, column में आपको क्या दिख रहा है, column में आपको दिख रहा है, A, B, C, इसी तरह से, rules में आपको क्या दिख रहा है, 1, 2, 3, right answer क्या होगा, option number 1, फोटो से आपने सारी चीज़ें समझ ली, जाते जाते आखरी में आपको फिर से बता दू, अगर आप previous question paper, KBS, PRT के लेना चाहते हो, तो 99 में, और 49 में, जो भी पुराने pattern पे, जो भी questions थे, जो की हिंदी, इंगलिस का हो, वो सब मिल जाएंगे, 49 में 20 model set, 399 में आप मेरे handwriting notes require कर सकते हो, यहां से मेरे email ID और इंस्टा ID देख सकते हो, जिनने लेना हो, email या इस्टा पे मुझे message कर सकते हो, वीडियो को यहां तक देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया, have a good day.